यह कितना क्यूट सॉफ्टर है और यह बहुत सॉफ्ट भी है और इससे बनाने के लिए बहुत कम सामन लगा और बहुत कम वक्त में भी यह बन गया आज मैं आपको पताने वारी हूँ कि घर बेटे बेठे अच्छे से और इजी ली बहुत कम समय में आप एक क्यूट सा होम डेकर मतलब एक बनी रैबिट कैसे बना सकते हो आप इसे कहा भी सजा कर रख सकते हो और यह एक क्यूट सा सॉफ्ट भी है आपको तो मालूमे है कुछ भी बनाना हो तो इसके लिए हमें सामन चीए तो इसके लिए आप मैं आपको बताओगी कि इस क्यूट बनी रैबिट को बनाने के लिए क्या-क्या चीजे लगेगे तो सबसे पहले हमें चीए कोई भी रुमाल याने हैंकी मैंने ये पुराने वाले लिए है आपके घर पे होगी पॉम-पॉम बॉल्स गुगली आइज एक मैंने एक छोटा सा हाट लिए सजाने के लिए रबर बैंड्स सैटल रिबिन्स और सॉक्स आप कौन से भी पूराने सॉक्स ले लो पर नए वाले मत लेना हमारे घर पर पूराने सॉक्स तो पड़े ही देते हैं और गुलू गर इसके जगा आप फैब्रिक ग्लू या नॉर्मल ग्लू भी यूज कर सकते हो और पॉम-पॉम बॉय गुगी है इसके जगा आप बिंदिया भी यूज कर सकते हो ये तो सब के घर पे ही देता हैं सबसे पहले हमें सॉक्स चाहिए आप कौन से भी कलर का ले सकते हो उसके बाद हम सॉक्स लेगे और अपने हैंकिस लेगे आप इसके जगा कॉटन भी यूज कर सकते हो फिर हम इसे सॉक्स के अंदर डालेगे तो हैंकिस ऑक्स के अंदर चला गया है फिर हम रबर बैंड लेगे और इसे टाइप करेगे फिर हम इसे टाइप ली टाइप करेगे त्यूंकि इसमें हम दो लेयर्स बनाएगे इसलिए जैसे कि स्नो मैन होता है सो गाइस यह टाइप हो गया है और यह थोड़ा फ्लफी फ्लफी भी हो गया है इसके बाद आप फिर से एक छोटा हैंकि लीजिए और फिर इसके अंदर डागे तो आप देख सकते हैं कि यह दो लेयर्स बन गए फिर से हम इसके उपर से टाइप करेगे और ध्याग लखिए यह उपर का पार्ट है वो छोटा रेना चाहिए नीचे के पार्ट से तो अब मैं फिलसी से रबर बैट से टाइप करूगी तो अब यह हो गया है फिर इसके बाद हम इसका हम इसके एर्स को बनाने के लिए थोड़ा सा पार्ट काट लेगे ध्यान लखना कि हमें आधा पार्ट चाहिए और फिर यह जो आधा पार्ट है इसके हम दो भाग करेगे क्योंकि इसके एर्स बनाने के और आप देख सकते हैं कि यह ऐसा बना है इसलिए हम इसे ट्रैंगल शिप देना है इसलिए हम इसे वन साइट कट करेगे यह देखिए और यही प्रोसेस हम दुसरे एर्स पर भी करेगे जैसे कि आपको मालूम है कि लॉक डाउन चर रहा है तो सारे लोग घर बेठे हैं घर पर हैं तो आप ये चीजे कर सकते हो ये बहुत इजी ली भी बन सकता है इसके बाद हम इसके पाइट्स स्टिक करेगे यानि आइज माउथ और इसे थोड़ा सजाएगे भी इसलिए आप ग्लू यूज कीजिए यानि फैब्रिक यूज फैब्रिक हाँ और एक बात हमें गम नहीं यूज करना है क्योंकि इससे ये अच्छे से स्टिक नहीं होगा मैंने यूज नहीं उसकिया है क्योंकि ये बहुत अच्छे तरिके से स्टिक हो जाता है अब हम इसके आइस और माउथ स्टिक करेगे इसके जगाह आप बिंदिया भी उसकर सकते हो मैंने यहां गुपलिया स्टिक करेगे तो इसके आइस बन गए है फिर मैं पॉम पॉम लोगी और इसका माउच भी बन गया फिर आप सैटन लिविंग रिविन लीजिए और इसे टाइ कीजिए तो यह टाइ हो गया है तो फिर यह निकलना रहे इसके में से फिर मैंने एक हाट लिया था अब बटन भी उसकर सकते हो तो यहाँ यह क्यूट सा होम डेकर बन गया है आप देख सकते हैं यह एक सॉफ्ट तोई भी है बहुत सॉफ्ट है और इसे आप कहा भी सजा कर भी रख सकते हैं और यह बहुत इजिली घर पर बन भी जाएगा